हेलो हेलो, सभी का स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है। एक या दो मिनट का समय मुझे देना पड़ेगा। मुझे एक दो मेरे मित्रों ने कहा था कि आप जब चालू करते हैं फेसबुक और जब लाइव आते हैं तो जब तक आपका नोटिफिकेशन आता है और आप चालू हो जाते हैं तो हमारा शुरू का एक या दो मिनट का सेशन जो है वो मिस हो जाता है। इसलिए मैं आपको दो मिनट का समय दूंगा। दोस्तों, आप जानते ही हैं कि हम पिछले चार दिनों से भावनाओं और उसका क्या रोल है हमारे जीवन में और अपने भावनाओं को किस तरह से नियंत्रण में रखें, इसके विषय में हम बात कर रहे हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक और इस अध्याय का हमारे जीवन में बहुत बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि जिस तरह से मैंने आपसे बताया था कि भावनाएं ही होती हैं जो कि मनुष्य में होती हैं और इसी इसीलिए हम पशुओं से या पक्षियों से अपने आप को अलग कर सकते हैं, क्योंकि सोचने समझने का जो गुण है या जो एक एक्ट है वो इंसान ही कर सकता है। हेलो मेरे मित्रों, अब आप सब लोग जुड़ रहे हैं, आप सब लोग सुन रहे होंगे। तो अब मैं आगे बात शुरू करता हूं कि पिछले चार दिनों में हमने क्या देखा। भावनाएं और उसका रोल के ऊपर हमने बात की थी और मैंने आपसे बताया था कि Emotions या भावनाएं हमारे जीवन में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं और यदि आप किसी भी भावना में बहते समय या भावना में बहने को चालू होते समय यदि आप फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में भी आप धैर्य रख लेंगे, सोच लेंगे जरा सा, जो कि बहुत मुश्किल है, क्योंकि कई बार भावनाएं हमारे मन मस्तिष्क पर बादल जैसे मंडरा कर और उनको ढक लेती हैं। मगर मित्रों, जब हम जीवन में आए हैं तो कितना अच्छा गाना था वो, दुनिया में हम आए हैं तो जीना ही पड़ेगा। तो इस गाने को देखते हुए हमें जीना तो है और जिया जाता है तर्क शक्ति से, सोच समझ कर और हर बात को परख कर। मेरी जो पहली कविता थी उसकी अंतिम लाइन भी यही थी जो मैंने आपको बताया था। जो मेरी पहली कविता थी उसकी अंतिम लाइन और अंतिम स्टैंजा क्या था, यदि हम उसको याद करें तो उसमें यही था कि मेहनत करो, बांटो और सबको गले लगाओ, सोचो, समझो और आगे बढ़ते चलो। तो मित्रों, पिछले चार दिन से सबसे पहले हमने भावनाओं को यह देखा कि जब हम बहुत ज़्यादा खुशी में होते हैं तो भावनाएँ किस तरह से हमको प्रभावित कर सकती हैं, किस तरह से हमारे जीवन की दिशा को मोड़ सकती हैं, किस तरह से हमारी खुशी को दुख में बदल सकती हैं। फिर हमने देखा कि जब हमको बहुत ज़्यादा दुख होता है, हम बहुत दुखी होते हैं किसी भी कारणवश, तो भावनाएँ हमारे उस दुख को किस तरह से और आगे बढ़ा सकती हैं, उस दुख को किस तरह से और दारुण बना सकती हैं, ये हमने देखा। इसके बाद हमने देखा कि जब हम गुस्से में होते हैं तो भावनाएँ किस तरह से हमारा विनाश कर सकती हैं। गुस्सा पागलपन की निशानी है और जब मनुष्य पागल हो जाता है तो उसे फिर कुछ भी याद नहीं रहता। तो भावनाएँ किस तरह से हमारे गुस्से को विनाश की तरफ ले जा सकती हैं। और चौथा मैंने कल बताया था आपको, कल हमने देखा कि किस तरह से हम जब निराश होते हैं, भयानक निराशा में पहुँच जाते हैं, जिसको कहते हैं डिप्रेशन में आ जाना, तो भावनाएँ किस तरह से हमको आत्महत्या करने को भी मजबूर कर सकती हैं या किसी और की हत्या करने के लिए भी मजबूर कर सकती हैं। मतलब ये सारी भावनाएँ जो हैं किस तरह से हमारे आ, हमारे जो प्रेजेंट सिनेरियो है, चाहे वो खुशी का सिनेरियो हो, चाहे वो दुख का सिनेरियो हो, चाहे वो गुस्से का सिनेरियो हो और चाहे वो निराशा का सिनेरियो हो, इसको किस तरह से हमारी भावनाएँ हमको और अधिक आहत कर सकती हैं। अब पाँचवें दिन और आज अंतिम दिन इसके लिए, इस टॉपिक के लिए मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि मित्रों, भावनाओं को जिसने अपने कब्जे में रखा वो राजा है। भावनाओं को जिसने अपने कब्जे में रखा वे राजा है। ये अवश्य है कि हमको हमारी भावनाएँ भड़कती हैं, ये अवश्य है। खुशी के समय भड़केंगी, दुख के समय भड़केंगी, निराशा के समय भड़केंगी, गुस्से के समय भड़केंगी, पर मनुष्य, सफल मनुष्य वही है जो कि इन भावनाओं को नियंत्रण में रखना सीख जाए। इसीलिए कहते हैं जिस तरह से इंद्रियों को वश में करना बहुत आवश्यक है। बड़े बड़े संत महात्मा हुए हैं, बहुत बड़े बड़े लोग हुए हैं जिन्होंने अपनी इंद्रियों को अपने वश में कर लिया। आज भी हमारे बीच में चलते फिरते लोग हैं जिन्होंने बहुत सारी चीजों को अपने वश में कर लिया, जो कि बहुत मुश्किल है।
बहुत मुश्किल है। एक हमारे मित्र हैं, मुझसे बहुत बड़े हैं, उन्होंने अपने आप को ये कमांड दी हुई है कि शाम को छह बजे के बाद खाना नहीं खाना है। वे पिछले पैंतीस वर्षों से या चालीस वर्षों से वो छह बजे के बाद खाना नहीं खाते हैं। उन्होंने अपने को बना लिया, उन्होंने अपने आप को कंट्रोल कर लिया। उनको देखा देखी मैंने भी यहाँ पर कार्य करना शुरू कर दिया और मैं खैर सौ प्रतिशत तो नहीं, पर फिर भी साठ प्रतिशत, पचास से साठ प्रतिशत तक मैं इसका पालन करता हूँ। तो मित्रों, जिस व्यक्ति ने अपनी भावनाओं पर नियंत्रण करना सीख लिया, जिसने भावनाओं की महत्ता को समझ लिया, जिसने ये समझ लिया कि इन भावनाओं से मुझे क्या हानि हो सकती है, वो व्यक्ति तो जीवन की नैया को पार लगा लेगा। और जो व्यक्ति नहीं समझ पाया वो कहीं ना कहीं उलझ के गिरेगा, अपना भी नुकसान कराएगा, अपने परिवार का भी नुकसान कराएगा, अपने समाज का, अपने देश का भी नुकसान कराएगा। तो ये हमारे ऊपर है कि हम किस तरह से जितनी जल्दी हो सके भावनाओं को हमेशा मस्तिष्क की तर्क शक्ति से आप उनको परखें। मस्तिष्क जो बोलता है, जो आपकी समझ बोलती है, जो आपकी सोच बोलती है, उसको सबसे पहले सामने लेकर आए, उसको पहले सर्वोपरि रखें। मेरा, मेरी ये समझ बोलती है कि मैं ऐसा काम नहीं करूँ, ये गलत है, ये तर्क शक्ति बोल रही है, मगर मेरी भावना बोल रही है कि अरे करने से क्या है, कौन देख रहा है, कौन देख रहा है। मेरी, मेरी वाइफ ने गुलाब जामुन बना के रखे, बहुत छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ, किसी काम का नहीं एग्जाम्पल ये, पर फिर भी दे रहा हूँ। मेरी वाइफ ने गुलाब जामुन बना के रखे, बहुत बढ़िया गुलाब जामुन बनाए। अब मुझे शुगर रहती है और वो कहीं गई हैं और मैंने फ्रिज खोला, मुझे बहुत बढ़िया गुलाब जामुन दिखे, मैंने उस गुलाब जामुन को निकाले और मैं उसको माइक्रोवेव में गर्म करके सोचा मैं खाऊं। मेरा मस्तिष्क कह रहा है कि ये गलत है क्योंकि तुमको डायबिटीज है और डायबिटीज कंट्रोल में है, तो उसको क्यों बिगाड़ते हो भाई। मस्तिष्क ये कह रहा है, मस्तिष्क कह रहा है मत करो, ऐसा काम मत करो। मगर भावनाएँ जो है ना, अरे यार क्या है, कोई क्या होता है, आज खुश होंगे, आज, आज हमने ये काम किया है। भावनाएँ जो हमारी यहाँ भड़कती हैं, उससे उसको लगता है कि अरे एक रसगुल्ला खा रहा हूँ ना, एक गुलाब जामुन खा रहा हूँ तो क्या हो गया, आज एक खा लूँगा बड़ा अच्छा लगेगा, चार दिन के बाद दूसरा खाऊँगा, यही सोच के कि अरे एक ही तो खाया है।
जहर जहर है, चाहे वो एक हो, चाहे वो दो हो। तो मित्रों, अपनी भावनाओं को जिसने कंट्रोल में कर लिया, अपने मस्तिष्क को जिसने सर्वोपरि पे रखा, अपनी समझ का जिसने उपयोग किया, वही जीतेगा, अन्यथा फिसल के गिरना है और अपना नुकसान कराना है। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था ये, जिनको आप लोगों ने सबने बड़े धैर्य से आज पाँच दिन तक के सुना। कल से नया चीज़ लेकर मैं आपके सामने पुनः उपस्थित होऊँगा। तब तक के लिए आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद।